स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
2018 साल Jaydev Unadkat कभी नहीं भूलेंगे। इस साल उन्होंने India के लिए टी ट्वेंटी मैचेस भी खेले। लेकिन जहाँ तक IPL auction टेबल पर जयदेव हेडलाइंस में बने रहे। दो ऑक्शन इस साल हुए, साल के शुरुआत में और अंत में, और दोनों ही में Jaydev top two price tags में उनको, उनका नाम शुमार हुआ। इस बार ये खिलाड़ी इसे किस तरह लेता है, इससे उसके क्रिकेट करियर को बूस्ट मिलता है, आसान मुश्किल कैसा होता है? जयदेव समय हमारे साथ है। इस बार थोड़ा सा ज्यादा आसान था, you are used to it. वो जो पूरा ऑक्शन ड्रामा जो पिछली बार आपने महसूस किया था साढ़े ग्यारह करोड़ तक चला गया, इस बार पर भी बड़ी बोली लगी, लेकिन इस बार you knew के ये हो सकता है।
Um, uh, हाँ जी, देखिए जैसा आपने बोला फर्स्ट टाइम होता है तो you know ज़्यादा एक्साइटिंग होता है और ज़्यादा हड़बड़ी भी होती है। I think mega auction था लास्ट ईयर, तो उस हिसाब से उसका अलग ही लेवल का एक्साइटमेंट था। बट इस बार थोड़ा काम था। I think मैं खुद भी थोड़ा कूल एंड काम था जब ये ऑक्शन चल रहा था। I was just you know looking at it, हम लोग बैठ के देख रहे थे सब रूम में। और uh, uh, मेरे हिसाब से जैसा you know मेरे को लग रहा था जो जो फॉर्म मेरा चल रहा है डोमेस्टिक सीजन में, उसके हिसाब से I thought you know that the teams, और मेरे को Rajasthan Royals ने जब रिलीज़ किया तब बोला भी था that you know they still have that confidence in me, so I was sure they were gonna go for me and you know happy that the things went again in a in a way that you know, I can get a lot of confidence out of it.
वैसे सोशल मीडिया में बातें चल रही थी इस बार जयदेव को पे कट लेना पड़ा, <laughs> लेकिन I think on a serious note, I mean I think आप, आप खुश होंगे जो, जो प्राइस आपको मिली।
Um, definitely सी, uh, uh, मैं जब पुणे के लिए खेला दो साल पहले, uh, मैं बेस प्राइस में गया था। I got 24 wickets in you know the IPL, which was my best IPL. I never thought कि मेरे को कम पैसे मिले तभी, एंड I will never think कि मेरे को अभी ज़्यादा मिले या, uh, you know फर्स्ट आया या सेकंड आया। I don't think this is a race. I think, uh, auction is not a race. It's just that teams want certain types of players for their team, और उसको देख के वो एनालिसिस करके वो लोग चलते हैं। I think auction में uh, खुश हूँ इसलिए क्योंकि uh, काफ़ी फ्रेंचाइजीज को इंटरेस्ट था I think uh, उनके प्लान्स में मेरे को सेटल करने के लिए, you know, uh, वो चीज़ से मैं कॉन्फिडेंस ले सकता हूँ। बट uh, जैसा मैंने बोला ये कोई रेस नहीं है, uh, ये इतने प्राइस में जाएगा वो उतने प्राइस में जाएगा, वो बेटर है ये बेटर है। I think आप स्टोरी बनाने के लिए बोल सकते हैं, but then having said that, उधर अंडर ग्राउंड में जाके क्रिकेट खेलना है जो अभी तक करता है, अच्छा क्रिकेट खेलना है, विकेट्स लेनी है, which is important to me and that is what I am looking forward to do in this IPL.
वैसे आपने बेस प्राइस 1.5 रखी थी, दो भी रख सकते थे, तो आप थोड़े रियलिस्टिक भी थे, ये भी पॉसिबिलिटी थी कि मतलब पहली प्रायोरिटी है कि आपको इस, इस, इस कॉन्टेस्ट में हिस्सा लेना है।
देखिए, मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि मैंने, मैं श्योर था दैट मैं अगर दो भी रखता तो फ्रेंचाइजी मेरे को लेने तो वाली ही थी कोई ना कोई but I think it's it's matter of nineteen twenty थोड़ा इधर उधर मतलब मन में जैसा रहता है कि भाई you know ऐसा होता है कि चलो हाईएस्ट नहीं रखते एक डाउन रखते हैं वैसे वाला। इसका प्रॉपर थिंकिंग क्या चल रहा था मेरे मन में वो मैं भी नहीं बता सकता क्योंकि ज़्यादा कुछ था नहीं इसके पीछे लॉजिक मेरे को लगा लास्ट टाइम मैंने 1.5 रखी थी बेस प्राइस तो I thought I stick to that और उसी को देख के मैंने इस बार भी रख दी। But having said that it doesn't really apply any logic to why I kept 1.5 and why not 1, 2 or 1.
अच्छा पिछले सीज़न के परफॉर्मेंस को किस तरह आपने देखा? ऑनेस्टली बताइए क्योंकि आपने इस सवाल का जवाब पहले भी दिया है। price tag का प्रेशर होता है नहीं होता है किस हद तक होता है? क्या एक खिलाड़ी इस तरह सोचना शुरू कर देता है क्योंकि इसने फ्रेंचाइजीज मेरे लिए खर्च किए हैं तो मैं अब टीम का लीड परफॉर्मर की तरह परफॉर्म करूँ और बेसिक्स कहीं भूल जाता है?
Uh, maybe uh, chances ज़्यादा होते हैं I would say pressure price tag का प्रेशर वैसे वाला नहीं रहेगा कि हमेशा आपके ऊपर रहेगा। I think जब मुश्किल सिचुएशंस आएगी कभी कभी टी ट्वेंटीज़ में ऐसे ऐसे गेम्स आते हैं एज अ बॉलर स्पेशली कि आप अच्छा करोगे तो भी you know you went you go through a couple of bad games जब भी वैसा फ़ेज़ आता है तभी you know this things become important pressure कभी कभी आ जाता है कभी कभी लगता है that you are not living up to the expectations खुद के ऊपर जो एक्सपेक्टेशंस होते हैं I think rather than franchisee को या you know owners को आपके ऊपर एक्सपेक्टेशंस होते हैं उससे ज़्यादा जो आपको खुद से एक्सपेक्टेशंस होते हैं वो लेवल काफ़ी बढ़ जाता है। I think वो मेरे साथ लास्ट ईयर भी वही हुआ था। मैं अपने अपने आप से खुद से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा था। मेरे को हर मैच में you know मेरी टीम के लिए कुछ स्पेशल करना था। और जब ऐसा माइंडसेट रहता है तब भी चांसेस ज़्यादा रहते हैं that you go into a mindset कि थोड़ा भी अगर ख़राब हुआ या तो एक एक या दो गेम ख़राब गए then you put lot of pressure on yourself. So I would say that uh, yes, it happened to me in one or two games, uh, बीच बीच में, but then uh, as I said, price tag की वजह से परफॉर्मेंस पे असर आता है, उसका रिलेशन इतना भी ज़्यादा नहीं है जितना you know आजकल लोग उसको बना देते हैं और you know stories बनाते हैं उसके बारे में।
वैसे जैसा जयदेव फ्रेंचाइजी जब इन्वेस्ट करती है तो उन्हें एक बड़े परफॉर्मर के रूप में देखा जाता है टी ट्वेंटी क्रिकेट में, लेकिन आप में से कुछ को याद हो ना हो, जयदेव को अच्छी तरह याद होगा कि आठ साल पहले इसी इसी वीक में जयदेव ने टेस्ट डेब्यू किया था India के लिए। वैसे वो टेस्ट पर्सनली और टीम के लिए उतना यादगार नहीं रहा होगा, लेकिन उसके जो नर्व्स होते हैं वो एक एक, एक स्पेशल मोमेंट हमेशा रहेगा अब तक जब आप लुक बैक करते हैं।
एब्सोल्युटली आई थिंक मैं अपनी करियर की हाईलाइट्स uh, देखता हूँ uh, जो भी मैं अभी तक खेला हूँ तो उसमें से एक मेरा टेस्ट डेब्यू रहेगा। Obviously I couldn't perform as well as I should have in that test match मतलब uh, 2010 की बात, I think I have come a long way. I have like grown as a player, I have matured as a player.
नहीं, वैसे बॉलर्स के लिए मुश्किल भी था वो टेस्ट।
But ऑब्वियसली यस, वो मुश्किल था। Um, having said that, I would have loved कि यू नो इतना अगर मैं कर पाया होता कि मेरे को और एक या दो अपॉर्चुनिटी कभी ना कभी मिल जाती उसी वक्त पे, तो I could have proved myself and you would have been more happier. But then having said that, uh, uh, वो खेलने के बाद थिंग्स हैव बीन डिफरेंट। मेरे को uh, अपने खुद के बारे में, अपने खुद के स्टैंडर्ड्स हाई करने में बहुत हेल्प हुई है वो चीज़ से। और uh, अभी तक you know that day has to be special for me जब मैंने अपने uh, uh, जब मैंने वो टेस्ट कैप पहना and when I got that test cap number for the Indian team.
वैसे जयदेव, सवाल ये भी उठता है कि जब बड़े पैसे आपको ऑक्शन टेबल पर मिलते हैं तो कहीं ना कहीं क्या जो इंडियन टीम में वापसी करने की ड्राइव कहीं कम हो जाती है, उसे आप किस तरह एड्रेस करते हैं?
I think that that's just out of context. I don't think there is any relation कितनी यू नो प्राइस टैग क्या होता है और इंडियन टीम में आने की भूख क्या होती है। आई थिंक क्रिकेट कोई भी अगर आई मीन मेरे uh, आसपास के लोग या तो मेरे फ्रेंड्स लोग, मेरे टीममेट्स लोग, कोई भी किसी को भी मैं अगर पूछूँगा कि आप लोग ने क्रिकेट खेलना स्टार्ट क्यों किया, तो वो लोग वही बोलेंगे कि भाई India के लिए खेलना है या तो यू नो देश के लिए खेलना है। I think that has to be the thing of prime importance for any uh, player in any sports to play for the nation. It's certainly the same for me. I, you know, I would be the happiest if if I get to play for India again as soon as possible. And जो पूरी प्रोसेस है वो उसी के लिए चल रही है। You know, the things that I have been doing, मेहनत कर रहा हूँ, ये सब कर रहा हूँ। I think all that is to get my place back in the Indian team, and and I don't think that passion will uh, die as long as I'm playing cricket. अगर वो नहीं है तो I don't think uh, there's any um, any point to you know keep playing. So I think that that passion has to be there, and um, it's there inside me, and it's not gonna die for sure.
हम्म, आखिरी एक दो सवाल Jaydev, Jaydev the fast bowler, उस, उसकी मजबूती आप क्या देखते हैं? ऑब्वियसली आपके जो एक लेफ्ट आर्म एंगल आप क्रिएट करते हैं वो टी ट्वेंटी में एक एसेट माना जाता है, साथ साथ जो वेरिएशंस आपने ओवर द इयर्स इवॉल्व किए हैं वो आप पर्सनली किस तरह देखते हैं?
Um, variations I think crucial है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में खास करके। स्टार्टिंग इनिशियल ओवर्स है या तो डेथ ओवर्स है, आई थिंक आपके पास यॉर्कर होना चाहिए और variations. I think I have worked hard on getting those that yorker in place, क्योंकि मेरे पास वेरिएशंस uh, अगर आप लास्ट दो तीन साल का रिकॉर्ड देखेंगे तो काफ़ी डेवलप हुए हैं। और uh, अगर मैं यॉर्कर इतना ही अच्छा डेवलप कर सकूँ तो I know I will be really good in in all the parts of the of the of the game, you know, initial overs and power play and death overs. So that's what I'm working on at the moment, and I'm pretty happy with uh, the way things are going with the preparations. And uh, yeah, as a left arm bowler, I think uh, uh, in T20s it's it's it gives uh, that advantage to the team, you know, एक अलग टाइप का बॉलर मिलता है कैप्टन को अपनी आर्मरी में, जिसको वो you know different wickets पे डिफरेंट बैट्समैन के सामने डिफरेंट पिचेस पे यूज़ कर सके। तो that has to be my advantage and I still need to work on my strengths which I am doing and I am looking forward for this year for sure.
अच्छा, पिछले साल भी आप रॉयल्स के ड्रेसिंग रूम में थे, Shane Warne experience on the field off the field, कुछ कुछ सीखा हो जो आप आपके साथ रहेगा?
Um, काफ़ी चिल्ड आउट पर्सन है एक्चुअली। टीम के मेंटोर थे लास्ट ईयर, तो टीम मीटिंग्स में you know वही बोलते थे, you have your plans clear, आप जो भी प्लान करते हो एग्जीक्यूट करने के लिए आपको वो माइंडसेट में रहना चाहिए। I think all the legends of the game, you know, including Shane Warne, सबका मानना यही है कि एक क्लियर माइंडसेट से गेम में जाना चाहिए। You know, जब भी आप परफॉर्म नहीं कर पाते हो, आप बाद में जाके देखोगे कि क्या गलत हुआ, तो एक पॉइंट ज़रूर आएगा कि भाई जो करना चाहते थे वो ना कर पाए, या तो वो मोमेंट में वो याद नहीं आया कि भाई ये भी करना चाहिए था। तो I think uh, उन लोग के रहने से वो uh, फ़र्क ज़रूर पड़ता है कि you know गेम के पहले वो याद दिलाते हैं, या तो गेम के बीच में जब स्ट्रेटेजिक टाइम आउट्स होते हैं तब uh, याद दिलाते हैं कि ये चीज़ ये मोमेंट्स पे करनी है, बिकॉज वो लोग ने वो uh, किया हुआ है और वो क्रंच सिचुएशंस में से गुजरे हुए हैं। तो वो एडवांटेज रहता है कोई भी अगर uh, बड़ा प्लेयर टीम में होता है, and we definitely got that last year.
चलिए, बहुत शुक्रिया। उम्मीद करते हैं 2019 आपके लिए और भी यादगार रहेगा, न सिर्फ ऑक्शन टेबल पर, मैदान पर भी, विकेट के जरिए भी। बहुत शुक्रिया।
Absolutely, thank you.